रात का समय था। विमला अपने कमरे में खिड़की खोलकर आराम से सो रही थी। तभी अचानक उसकी खिड़की से एक अनजान लड़की का चेहरा उसके कमरे में झांक रही थी। विमला अचानक से जग जाती है और उसका ध्यान उस खिड़की पे झांकते हुए लड़की पे जाता है और वह दौड़े दौड़े खिड़की के पास जाती है। जैसे ही वह खिड़की के पास जाती है, वह चेहरा अचानक से गायब हो जाता है। अरे कौन है जो आधी रात को मेरे खिड़की से झांक रहा है? हिम्मत है तो सामने आ। विमला खिड़की के बाहर चारों तरफ देखती है, लेकिन उसे कोई नहीं दिखता। और अगली सुबह विमला अपने पड़ोसन सोनमती के घर जाती है और वहां वह उसी लड़की को देखती है जो कल रात उसके खिड़की से झांक रही थी। उसको देखकर विमला के तो होश ही उड़ जाते हैं। अरे सोनमती, ये कौन है? इससे पहले तो मैंने इसे तेरे घर पर कभी नहीं देखा।
अरे विमला, ये मेरी नई बहू है। कल ही बेटा ब्याह कर लाया। अब क्या करें, बच्चों की खुशी में ही तो हमारी खुशी है। मैं कुछ कह भी नहीं पाई। अच्छा तू यहाँ क्यों आई है? सुबह सुबह दाल या चावल या चीनी चाहिए?
नहीं, दाल चावल तो नहीं, लेकिन मैंने तेरी इस बहू को कल अपने कमरे में खिड़की से झांकते हुए देखा था। तभी से मैं सोच रही हूँ कि मैंने कहीं तो इसे देखा है।
अरे विमला, तू सुबह सुबह नींद में है क्या? तेरा कमरा दूसरी मंजिल पर है और मेरी बहू तेरे कमरे में रात के समय क्यों झांकेगी? ये क्या अनाप शनाप बोल रही है तू?
हाँ माँ जी, आपने बिल्कुल सही कहा। और आंटी जी, रहा बात आपके कमरे में झांकने का, तो आपका कमरा दूसरे मंजिल पर है और मेरे पास कोई जादुई शक्ति तो नहीं है जो मैं अपने पैर लंबे करके आपके कमरे में झांकूं। विमला के पास कोई सबूत नहीं था, इसलिए वह बिना कुछ कहे अपने घर चली जाती है। विमला अपने घर में अकेली रहती थी क्योंकि उसके पति का देहांत कुछ साल पहले ही हो गया था, लेकिन उसके पति ने उसके लिए बहुत सारे रुपए और जेवरात छोड़कर गए थे। उसके घर में दो चार लाख रुपए और गहने तो ऐसे ही पड़े रहते थे। मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। मैंने उस सोनमती की बहू को ही अपने कमरे में झांकते हुए देखा था, लेकिन पता नहीं इन सब से मेरा दिमाग खराब हो गया है। चलो कुछ देर टीवी ही देख लेती हूँ, थोड़ा मन बहल जाएगा। विमला जैसे ही टीवी खोलती है, वहाँ न्यूज़ चैनल में बता रहे थे।
नमस्कार साथियों, सावधान रहें, आपके घर में भी हो सकती है चोरी। हमें ये तो नहीं पता कि वह चोर दिखता कैसा है, लेकिन हमें यह जरूर पता है कि वह चोर कोई आदमी नहीं बल्कि औरत है। और इस चोर औरत के बारे में हमें यह भी पता चला है कि इस औरत के पास कोई जादुई शक्तियां हैं जिससे यह अपना पैर 20 फुट तक लंबा कर सकती है। जिस भी घर में यह चोरी करने जाती है उस घर में यह पहले विभिन्न प्रकार की काम मांगने जाती है और अगर काम ना मिले तो उस घर के मर्द को पटाकर उनसे शादी तक कर लेती है। और इस चोरनी का टारगेट सबसे ज्यादा अकेली महिला या अमीर महिला ही होती है। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं तो सावधान रहें और सतर्क रहें, वरना कहीं अगला नंबर आपका ही ना हो।
न्यूज़ वाले की यह बात सुनकर तो विमला के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। हे भगवान, मुझे पूरा यकीन है कि यह सोनमती की नई बहू ही लंबे पैरों वाली चोरनी है। मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती। कल रात वो ही मेरे खिड़की से झांक रही थी। लगता है उसे मालूम हो गया है कि मेरे पास बहुत सारे पैसे हैं। मुझे समय नहीं गंवाना चाहिए और इसके लिए मुझे पुलिस में रपट लिखवा देना चाहिए। विमला जल्दी से पुलिस स्टेशन जाती है और वहां जाकर पुलिस को सारी बातें बता देती है।
अरे आप चिंता ना करें माँ जी, उस लंबे पैरों वाली भूतनी चोरनी का बहुत दिनों से पीछा कर रहे हैं, आज लगता है वो पकड़ी जाएगी। ठीक है, आप चिंता ना करें।
फिर उसी दिन रात में विमला सोने का नाटक करती है और पुलिस विमला के घर के बाहर छिपकर चोरनी के आने का इंतजार करती है। और कुछ देर बाद सोनमती की बहू विमला के घर के पास आ जाती है और देखते ही देखते वह अपनी जादुई शक्तियों से अपना पैर लंबा कर लेती है और विमला के खिड़की तक पहुंच जाती है। यह देखकर तो पुलिस भी हैरान हो जाती है कि आखिर कोई अपना पैर इतना लंबा कैसे कर सकता है। तभी पुलिस आकर उस चोरनी के पैरों में जंजीरें बांध देती है।
अरे बहुत लंबे कर लिए पैर तूने भूतनी, अब चल जेल में अपने पैर लंबे करना।
पुलिस को देखकर चोरनी माया के तो होश ही उड़ जाते हैं और वह अपने पैर वापस से छोटे कर लेती है। ले जाइए इंस्पेक्टर साहब और बंद कर दीजिए इसे जेल में। बड़ी आई थी मेरे घर में चोरी करने वाली। फिर पुलिस लंबे पैर वाली चोरनी माया को जेल में बंद कर देती है और अब शहर में लंबे पैर वाली चोरनी का खौफ खत्म हो जाता है।
एक गांव में महेश नाम का एक आदमी अपनी पत्नी मेनिका के साथ रहता था। महेश लोगों के घरों में पुताई का काम किया करता था, लेकिन यह काम उसे कभी-कभी ही मिल पाता था, इसीलिए उसकी ज़्यादा कमाई नहीं हो पाती थी। लेकिन उसकी पत्नी मेनिका हमेशा ही अमीर होने का सपना देखती थी। एक दिन मेनिका चूल्हे पर खाना बना रही थी, तभी उसी समय महेश अपने काम से घर वापस आता है।
<coughs> अरे मेनिका, तू शाम के समय क्या कर रही थी जो अभी खाना पका रही है? सारे घर में धुआं धुआं कर रखा है।
हाँ तो तुमने कौन सा मुझे गैस वाला चूल्हा ला के दिया है जो बिना धुएं के खाना बनाऊं? तुमसे शादी करके तो मैंने अपनी जिंदगी बर्बाद कर ली।
हाँ तो मेरी जिंदगी कौन सी अच्छी है? तुमसे शादी करने से पहले मैं अपनी जिंदगी कितने अच्छे से जी रहा था, और अब देखो इतनी मेहनत करने के बाद भी मैं तुम्हारी जरूरतें पूरा नहीं कर पा रहा हूँ।
इसीलिए तो अब मैं सोच रही हूँ कि मैं खुद का काम शुरू करूँ ताकि मुझे तुम्हारे भरोसे ना रहना पड़े।
हाँ तो कर ले शुरू, दोनों मिलकर कमाएंगे तो अच्छा ही है, ये गरीबी से तो राहत मिलेगा।
लेकिन मैं करूँ क्या?
अरे अपनी बगल वाली सरिता भाभी को देख, वह छोले कितना अच्छा बनाती थी, तो छोले चावल का ठेला लगा दिया, अब अच्छा कमाई कर रही हैं। तू भी मटन के समोसे कितनी स्वादिष्ट बनाती है, आहा हा, क्या स्वादिष्ट होते हैं। मुझे नहीं लगता कि गांव के लोगों ने कभी मटन के समोसे भी खाए होंगे। अगर तू मटन समोसे ही बनाकर बेचे तो तेरी अच्छी कमाई होगी और मुझे इस मजदूरी से भी राहत मिलेगी।
हाँ, आइडिया तो तुम्हारा अच्छा है, चलो हम ज़रूरत का सारा सामान खरीद लाते हैं। फिर दोनों पति पत्नी मटन समोसे बनाने के लिए ज़रूरत की सामान लाने निकल जाते हैं। फिर मेनिका सारे रात बैठकर मटन समोसे बनाने लगती है और ढेर सारे मटन समोसे तैयार कर लेती है। फिर अगली सुबह दोनों पति पत्नी गांव के चौराहे पर मटन समोसे बनाकर बेचने लगते हैं।
अरे वाह मेनिका भाभी, मटन के समोसे, ये तो मैंने पहली बार सुना है। जरा हमें भी चखाओ, आखिर ये मटन के समोसे होते कैसे हैं?
फिर वह आदमी मटन के समोसे खाता है और उन समोसों को खाकर उसकी खूब तारीफ करता है।
अरे वाह मेनिका भाभी, आपके इस मटन के समोसे खाकर तो मेरा मन ही खुश हो गया। ये रोज रोज आलू के समोसे खाकर तो सच में मैं बोर हो गया था, लेकिन आज पहली बार मैंने मटन के समोसे खाए हैं, कसम से मन खुश हो गया मेरा। वाह।
ऐसे ही उनके ठेले पर ग्राहकों की भीड़ लग जाती है और देखते ही देखते उनके सारे समोसे बिक जाते हैं।
और पहले ही दिन उनकी अच्छी कमाई होती है। फिर अगले दिन मेनिका मटन की दुकान पर मटन लेने जाती है। अरे भैया, जरा दस किलो मटन तोल दो।
अरे मेनिका बहन, क्या बात है, पहले तो तुम तीन किलो ही मटन ले जाती थी, अब दस किलो ले जा रही हो। लगता है अच्छी कमाई हो रही है चूना लगा के। <laughs>
हाँ भाई साहब, बस ऊपर वाले की कृपा और हमारे मेहनत का असर है।
गर्मा गर्म मटन समोसे खाओ और घर के लिए भी ले जाओ। आओ आओ।
कुछ ही देर में उनके ठेले पर वापस से ग्राहकों की भीड़ लग जाती है और देखते ही देखते उनके समोसे ऐसे बिक जाते हैं जैसे कि वह फ्री में ही मिल रहे हो। सुनिए जी, देखिए हमारे समोसे कितने जल्दी बिक गए। लगता है इन ग्राहकों को हमारे मटन समोसे के स्वाद से चढ़ गए हैं। अब कल से हम दस रुपए की जगह बीस रुपए में समोसे बेचेंगे और उससे दुगुना पैसे कमाएँगे। हाँ। अगले दिन मेनिका जब मटन खरीदने जाती है तो देखती है कि मटन वाला सामने ही मटन रखकर आधे दाम में बेच रहा था। इतने सस्ते मटन देखकर मेनिका कहती है, भाई साहब, आज आप ये वाला मटन तौल दो।
अरे लेकिन मेनिका भाभी, ये तो बासी मटन है, इसे ले जाकर आप क्या करोगे?
उससे आपको क्या मतलब, बस आप तौल दो। फिर मेनिका वह बासी मटन लेकर अपने घर आती है और दोनों पति पत्नी मिलकर उस बासी मटन से ही मटन समोसे तैयार कर लेते हैं।
अरे मेनिका, हमने इस बासी मटन से तो समोसे तैयार कर लिए, लेकिन अगर ये खाकर किसी की तबीयत खराब हो गई तो बहुत बड़ी मुसीबत हो जाएगी।
अरे बीमार होना है तो होने दो, पाँच सौ रुपये का मटन हमें ढाई सौ रुपये में मिल रहा है, ऐसे ही बेचकर तो हम अमीर होंगे। अगले दिन दोनों पति पत्नी बासी मटन समोसे को बीस रुपए में बेचने लगते हैं और उसे खाकर ग्राहक बोलते हैं,
अरे थू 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 थू, ये कैसा फालतू मटन समोसा खिला दिया मुझे, ऐसा लग रहा है जैसा बासी मटन डाला हो। छी छी छी, अब मैं गांव में सबसे कह दूंगा कि तुम लोग बासी मटन के समोसे बेचते हो। छी।
फिर वह आदमी पूरे गांव में ढिंडोरा पीट देता है कि मेनिका बासी मटन समोसे बेचती है, जिसके बाद मेनिका के दुकान पर ग्राहकों का आना बंद हो जाता है और उनके सारे के सारे मटन समोसे धरे के धरे रह जाते हैं।
देखा मेनिका, मैंने कहा था ना कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगा। अब हमारा सारा धंधा धरा का धरा रह गया। लो बनो अब अमीर।
मेनिका के लालच के कारण उसके अमीर होने का सपना धरा का धरा रह गया। इसीलिए कहते हैं लालच बुरी बला होती है।